हाय गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग school management सिस्टम पर C Language में एक प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं। ठीक है, इस प्रोजेक्ट में जो है कि बहुत सारे कॉन्सेप्ट होंगे, जैसे कि फाइल हैंडलिंग का कॉन्सेप्ट, स्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट, ठीक है, वाइल लूप आपके हो गए और फाइल पॉइंटर और भी बहुत सी चीज़ हम लोग देखने जा रहे हैं। ठीक है गाइस, देखो आप इस वीडियो को पूरा अच्छे ध्यान से देखना, ठीक है ना, बहुत से कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ मैं। गाइस अगर आप इस वीडियो को अच्छे से देख लेते हो ना तो आप एक नहीं, मैं फिर से बोलना चाहूँगा, आप एक नहीं बल्कि दस सी के प्रोजेक्ट बना लोगे। ठीक है, इस वीडियो में मैं पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट बताने वाला हूँ। हालांकि मैं तो school management पर बना रहा हूँ, लेकिन आप इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करके किसी भी तरह का c project बना सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आउटपुट फाइनल रिजल्ट क्या आने वाला है, आप लोग क्या बनाने वाले हो। ठीक है, तो मैं इस प्रोग्राम को अभी रन कर लेता हूँ। तो रन करने के बाद आप देखोगे कि यहाँ पर लिखा हुआ है school management. ठीक है, तो और उसके बाद हम लोग के पास ऑप्शंस है। ठीक है, लाइक से मेन्यू है, मेन्यू ड्राइवन है, ठीक है, take admission, student info, search, modify, delete, sort. तो आप छः मेन्यूज़ आपके हैं। ठीक है, आप छः मेन्यूज़ में से काम यहाँ पे कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे टू दाबूँ, ठीक है, तो स्टूडेंट इन्फो यानी कि किस किस स्टूडेंट ने मेरे स्कूल में एडमिशन ले रखा है उसकी रिकॉर्ड डिस्प्ले हो जाएगी। तो हालांकि कुछ रिकॉर्ड मैंने पहले से डाल के रखे हुआ हूँ फाइल में, तो आप देखोगे कि कुछ यहाँ पे रिकॉर्ड आ रहे हैं, जैसे कि आपका हो गया उस्मान अंसारी क्लास नाइन सिक्स, आराधिका कुमारी, ठीक है, क्लास टेन। तो इस तरह से ये तो हो गया स्टूडेंट इन्फो का। ठीक है, तो अब हम लोग देख लेते हैं वन में जाके। वन में जाएंगे तो टेक एडमिशन मीन्स कि आप कोई नया स्टूडेंट को इसमें ऐड करना चाहते हो। ठीक है, तो स्टूडेंट नेम में हम लोग मान लो मैं अपना नाम डाल देता हूँ, ठीक है, अब्दुल मुकीत, ठीक है, ये डाल दिया। अब क्लास मांगा जा रहा है, तो मान लो मैं डाल देता हूँ क्लास फोर, ओके, जो भी क्लास है कुछ भी डाल सकते हो आप। अब रोल मांगा जा रहा है, तो रोल मान लो मैंने डाल दिया सेवनटीन, ठीक है। अब मैं जैसे ही इंटर करूंगा यहाँ पे आ जाएगा रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली। अब मैं प्रेस एनी की टू कंटिन्यू, यानी कि मैं फिर से एक बार और इंटर करने वाला हूँ। इंटर कर दिया मैंने और फिर से हम लोग वही मेनू पर वापस से चले आए। तो फिर से आप टू में जाएंगे स्टूडेंट इन्फो में, तो अब देखोगे आप एक अब्दुल मुकीत नाम का रिकॉर्ड ऐड हो चुका है। क्लास फोर हमने डाला था, रोल नंबर हम लोगों ने सेवनटीन डाली थी। और देखो आज का डेट भी जो है ना, डेट भी ये प्रोग्राम ऑटोमेटिकली सिस्टम में जो भी आज की डेट होगी वो उठा लेगा ऑटोमेटिकली, आपको डालने की ज़रूरत नहीं। ठीक है, तो इसको भी कंटिन्यू कर देते हैं। अब आगे की मेन्यूज़ देखते हैं। तो आगे की मेन्यू में हो गया थर्ड पे हम लोग का सर्च। ठीक है, तो सर्च को देख लेते हैं। सर्च में देख लो, search by roll, search by name, आप दो तरह से सर्च कर सकते हो, या तो रोल के हिसाब से करो या तो नेम के हिसाब से करो। तो मैं यहाँ पे रोल के हिसाब से करता हूँ। ठीक है, और आप लोगों को याद होगा सेवेंटीन रोल हम लोगों ने अब्दुल मुकीत का डाला था, तो मैं यहाँ पे सेवेंटीन डाल देता हूँ। सेवेंटीन मैंने जैसे ही डाला यहाँ पर वो वाली रिकॉर्ड शो हो गई जो जिसका रोल नंबर सेवेंटीन था। ठीक है, अब कोई ऐसी रोल डालते हैं जो मान लो एग्जिस्ट ही नहीं करती हो। मान लो कि मैंने ले लिया रोल, ठीक है, और मैंने मान लो डाल दिया रोल ट्वेंटी जो कि इसमें नहीं है, तो ये बोलेगा रिकॉर्ड नॉट फाउंड। देखो आप रिकॉर्ड नॉट फाउंड, ठीक है, अगर हम लोग ज़ीरो दाबेंगे, ठीक है, तो हम लोग वापस से मेन मेन्यू पर आ जाएंगे, ठीक है। तो हम लोगों ने स्टूडेंट इन्फो देख लिया, सर्च देख लिया, अब मॉडिफाई देख लो। मॉडिफाई में कुछ नहीं है, मॉडिफाई भी मॉडिफाई रोल के अकॉर्डिंग है, ठीक है, डायरेक्टली रोल के अकॉर्डिंग है। तो रोल नंबर मान लो मैं, हम मैंने सेवनटीन डाल दिया। अब न्यू नेम मांगा जा रहा है, यानी कि अब्दुल मुकीत वाली रिकॉर्ड का न्यू नेम मांगा जा रहा है। अब मैं उसको सिर्फ अब्दुल कर देता हूँ, मान लो मैं मुकीत हटा देता हूँ, ठीक है। न्यू नेम ये है, क्लास फोर थी पहले, अब मैं क्लास मान लो फाइव कर देता हूँ उसको, ठीक है। और रोल नंबर सेवनटीन थी पहले, अब मैं इसको एटीन बना देता हूँ। ओके, तो मॉडिफाइड सक्सेसफुली। अब देखो फिर से डिस्प्ले करेंगे, ठीक है, डिस्प्ले गए और देखो अब्दुल मुकीत वाले रिकॉर्ड अब अब्दुल हो चुकी है, क्लास हो चुका है फाइव और रोल हो चुका है एटीन सेवनटीन से, ठीक है। तो बस अब कंटिन्यू कर देते हैं और उसके बाद फाइव नंबर पे हम लोगों का डिलीट है, तो डिलीट भी देख लेते हैं। तो वो पहले एक बार और डिस्प्ले देख लेते हैं, मेरे को कुछ रोल नंबर अदर्स चाहिए, यानी कि यहाँ पर फोर नाम की रोल नंबर है, ठीक है, ये ताहिर आलम का है, ठीक है ना। फोर वाला रिकॉर्ड रोल नंबर फोर ताहिर आलम का, इस रिकॉर्ड को हम लोग डिलीट करने वाले हैं। ओके, तो आ जाते हैं फिर से फाइव पे डिलीट है, ठीक है। डिलीट में मैंने रोल नंबर पूछा जा रहा है किस रोल नंबर को आप डिलीट करना चाहते हो, तो रोल नंबर भाई फोर जो कि ताहिर की रिकॉर्ड थी, तो रिकॉर्ड डिलीटेड सक्सेसफुली, प्रेस यानी कि कंटिन्यू। अब हम लोग फिर से डिस्प्ले में जाएंगे तो वो ताहिर वाली रिकॉर्ड यहाँ पर नहीं मिल रही क्योंकि वो रिकॉर्ड डिलीट हो गई है, ठीक है। तो अब हम लोग देख लेते हैं सिक्स पे सॉर्ट, ठीक है। तो सॉर्ट में भाई देख लो, सॉर्ट बाय रोल भी है और सॉर्ट बाय नेम भी है, तो मैं टू वाला ऑप्शन लूँगा, सॉर्ट बाय नेम, ठीक है। तो सॉर्टिंग करते हैं नेम के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले अब्दुल आया, फिर अभिषेक आया, ठीक है, फिर Aradhika and then Riya and then Usman, ठीक है। ये हो गया नेम के अकॉर्डिंग सॉर्ट, ठीक है। तो ये, ये भी आपका काम कर रहा है, जीरो दाबोगे फिर से आप मेन मेन्यू पे चले आओगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं थोड़ा प्रोजेक्ट के बारे में। तो देखो मैंने प्रोजेक्ट को बंद कर दिया, ठीक है। अब मैं फिर से इसको रन करूँगा तो आप देखोगे मैं फिर से टू पे जाऊंगा तो मेरी सारी डेटा यहीं पर है, मतलब मेरा डेटा लॉस नहीं हुआ। मैंने प्रोग्राम को कट भी कर दिया फिर भी मेरा डेटा लॉस नहीं हुआ। तो भाई ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हम लोग यहाँ पे जो है ना फाइल हैंडलिंग का कॉन्सेप्ट यूज़ कर रहे हैं, मतलब जो भी डेटा हम जो डाल रहे हैं वो किसी न किसी फाइल में जाके सेव हो रहा है। तो यार किस फाइल में जाके सेव हो रहा है, तो आप देखो S T dot T X T जो फाइल है ना, इसके अंदर पूरे डेटा सेव हो रहा है। अगर मैं इसको ओपन करूँगा तो आप देख सकते हो, देखो Aradhika Kumari and then Usman Ansari, यानी कि सारे रिकॉर्ड्स यहाँ हैं, ठीक है। इसे ही हम लोग रीड कर रहे हैं और अपने प्रोग्राम में, और यहीं सेव भी कर रहे हैं रिकॉर्ड। तो गाइज आइए बात कर लेते हैं कि हम लोग इस वीडियो में कौन सी कंपाइलर को यूज़ करेंगे। तो हम लोग जो है कि कोड ब्लॉक नाम के कंपाइलर को यूज़ करेंगे। आप इसे डाउनलोड कर सकते हो, बस कोड ब्लॉक लिखो गूगल पर, ठीक है, और इसको डाउनलोड कर लेना। मैं ये लिंक जो है कि डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। तो इसको डाउनलोड करने के बाद हम लोगों को इसको ओपन कर लेना। तो मैं पूरा का पूरा पहले एडिटर ही को क्लोज कर देता हूँ, उसके बाद आप लोगों को शुरू से बताता हूँ, ठीक है। तो इस वेबसाइट पे आ जाओगे आप लोग, यहाँ पे डाउनलोड का बटन है, इस पर क्लिक करोगे डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। डाउनलोड के बाद इंस्टॉल में आप लोग जानते हो, बस नेक्स्ट नेक्स्ट करना है आपको और वो इंस्टॉल भी हो जाएगा। तो मैं इसको पूरा ही डिलीट कर देता हूँ यहाँ पर जो भी है, ठीक है। हम लोग फिर से ओपन कर देते हैं कोड ब्लॉक।
तो आप जब फर्स्ट बार कोड ब्लॉक को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का विंडो आएगा, ठीक है। इस विंडो में हमको कुछ नहीं करना है, हमको जो है ना एक यहाँ पे जो है ना आइकन होगा, ठीक है। इस आइकन का नाम है न्यू फाइल, तो इस पर क्लिक कर देना। न्यू फाइल में एम्प्टी फाइल लेंगे, ठीक है, एम्प्टी फाइल पे क्लिक कर देंगे। एम्प्टी फाइल को सबसे पहले कुछ भी नहीं करना भाई, सबसे पहले सेव करना है, ठीक है। तो फाइल में जाओ आप और यहाँ पे सेव एज लिखा हुआ या सेव फाइल, सेव एज ही कर लेते हैं, ठीक है। सेव एज में जाएंगे, अब ये बताएगा कि भाई फाइल को सेव कहाँ करना है, तो जो भी लोकेशन आपको पसंद हो वो ले लो और उसके बाद फाइल का नाम डाल दो। तो मैं यहाँ पे नाम डाल देता हूँ school management, ठीक है। तो ये school management डॉट सी नाम से सेव हो गई फाइल। अब हम इसको क्लोज़ करेंगे। अब आप बोलोगे क्लोज़ क्यों कर रहे हैं भाई, देखो अगर ये जो कंपाइलर है ना कोड ब्लॉक, इसमें सजेशन अच्छे से काम नहीं करते हैं। मतलब एक बार पहले फाइल को सेव कर दो और उसके बाद फिर से उसको ओपन करो, तब ठीक से काम करता है। तो अब यहाँ पे ओपन हम लोग लेंगे, ठीक है, और ओपन में वही school management वाला फाइल जो एम्प्टी थी अभी उसको ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये फाइल हम लोगों की हो चुकी है अब ओपन। तो सबसे पहले यार हमको जो है ना कुछ लाइब्रेरी फाइल्स चाहिए, इंक्लूड करनी है मेरे को कुछ लाइब्रेरी फाइल्स, तो उसको जल्दी से इंक्लूड कर लेते हैं। हाँ, तो हम लोगों को अभी तीन ही लाइब्रेरी फाइल्स चाहिए, वो हम लोगों ने इंक्लूड कर ली। अब सबसे पहले बना लेते हैं अपना मेन मेथड। तो भाई इंट मेन लिखेंगे, ठीक है, और उसके बाद डायरेक्टली लिख देंगे रिटर्न में, रिटर्न ज़ीरो लिख देंगे। तो सबसे पहले हम लोगों को बनानी है अपनी मेन्यू ड्राइवन, ठीक है। तो जिसके लिए हम लोग कुछ चीज़ें लेंगे। सबसे पहले हम लोगों को चाहिए एक इंट नाम का वेरिएबल सी एच। सी एच में हम लोग अपना चॉइस स्टोर करने वाले हैं, ठीक है। अब हमको लिखना है एक वाइल लूप। वाइल लूप हमको इन्फानाइट तक चलाना है, मतलब ये वाइल लूप चलते रहना चाहिए, ठीक है। सी और सी प्लस प्लस में क्या होता है, बुलियन को जीरो और वन से रिप्रेजेंट किया जाता है। Zero means false, one means true, one क्या टू मीन्स भी ट्रू ही होगा, थ्री मीन्स भी ट्रू होगा, मतलब जीरो के अलावा कुछ भी उसका मतलब ट्रू है, ठीक है। तो ये मैंने लिखा है यहाँ पर वाइल वन, यानी कि वाइल ट्रू, यानी कि इस काम को करते रहो भाई, इस काम को करते रहो इन्फानाइट तक। बेसिकली इस लाइन नंबर नाइन का यही मतलब है, इस काम को करते रहो इन्फानाइट तक। तो अब क्या करते रहो, तो कुछ नहीं, बस कुछ मेन्यूज़ को प्रिंट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग अपनी स्क्रीन को क्लियर करेंगे। इसमें हम लोगों को लिखना होता है सिस्टम, ये हो गया। अब इसके बाद हम लोग अपनी मेन्यूज़ को जल्दी से प्रिंट कर लेते हैं।
हाँ गाइस, तो अब जो है कि हमारी मेन्यूज़ रेडी हो चुकी है। फर्स्ट पे टेक एडमिशन है, सेकंड पे स्टूडेंट इन्फो है, थर्ड पे सर्च है, ठीक है। और एट लास्ट हम लोग क्या कर रहे हैं कि इंटर योर चॉइस और परसेंट डी लेके एंड सी एच, ये वाला जो वेरिएबल है सी एच चॉइस वाला, इसमें हम लोग अपनी एक चॉइस को यानी कि one two three four five six इसमें से अपनी चॉइस को ले ले रहे हैं। और यहाँ पे हम लोगों को एक और मेन्यू चाहिए ऑफ कोर्स एग्जिट के लिए, तो ज़ीरो पे ले लेते हैं एग्जिट, ठीक है, मैं लिख देते हैं एग्जिट, ओके। और उस हाँ, अब हमारी मेन्यूज़ रेडी हो चुकी हैं। तो अब हम लोग जो है कि स्विच केस लेंगे, तो हम लोग लिखने वाले हैं स्विच, ठीक है। स्विच करना है भाई सी एच को, ठीक है, सी एच को केस ज़ीरो से शुरू करते हैं हम लोग, ठीक है। तो केस हो गया ज़ीरो, ठीक है। केस ज़ीरो में कुछ नहीं करना है भाई, मेरे को चाहिए एग्जिट, ठीक है। बस केस ज़ीरो में हम लोग एग्जिट ज़ीरो डाल देंगे, ये एक फंक्शन है एग्जिट करने के काम में आता है, ठीक है। तो इसको हम लोग एग्जिट कर लेंगे केस ज़ीरो में, ठीक है। अब केस वन में, अब देखो केस वन में क्या करना है, केस वन, अब केस वन में हम लोगों को क्या करना है, एक तरह से टेक एडमिशन करना है, मीन्स एक तरह से इनपुट करनी है। तो मैं एक इनपुट नाम के फंक्शन को कॉल कर दूंगा जिसे अभी तक मैंने बनाया नहीं है। उसके बाद मैं इसको ब्रेक कर देता हूँ, ठीक है। केस वन का काम हो गया। और केस टू पे नॉर्मली हम लोग डिस्प्ले नाम के फंक्शन को कॉल कर देंगे, ठीक है। केस टू पे हम लोग कॉल करने वाले हैं डिस्प्ले, ठीक है, और इसको भी ब्रेक कर देंगे, ठीक है। तो ये इनपुट और ये डिस्प्ले, हम लोगों को ये दो फंक्शन बनाने होंगे। तो नीचे आ जाते हैं, ठीक है, मेन मेन्यू के बाहर चले जाते हैं और लिखते हैं वाइड इनपुट। हाँ, तो वाइड इनपुट लिख दिया। अब इससे पहले हम लोगों को इनपुट लेना कहाँ है उसका कुछ हम लोगों को करना पड़ेगा। तो ऊपर आ जाते हैं, ठीक है। और गाइज आप देख रहे हो कि ये सब जो है ना बटन्स वगैरह, ये सब मेरे को काफ़ी डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि मेरा एडिटर भाई थोड़ा बड़ा हो जाए, तो कि ताकि विजुअलाइज अच्छे से हो, मुझे भी अच्छे से हो, आप लोगों को भी अच्छे से हो। तो इसके लिए मैं कर क्या सकता हूँ, मैं व्यू में जाऊँगा, ठीक है, व्यू में पर्सपेक्टिव्स आएंगे, ठीक है, और इसके अंदर मैं ले सकता हूँ कोड ब्लॉक मिनिमल। तो मैंने इसको सेलेक्ट कर दिया और वो सब बटन सारे गायब हो गए, ठीक है। तो अब हम लोग अपने मेन मेन्यू के ऊपर जाने वाले हैं, यानी यहाँ पर, यहाँ पर जाएंगे अब, और अब हम लोग कुछ चीज़ें डिफाइन करने वाले हैं। हम लोग सबसे पहले डिफाइन करने वाले हैं अपने डेटा का स्ट्रक्चर। तो हम लोग लिखेंगे स्ट्रक्ट, ठीक है, स्ट्रक्ट स्टूडेंट नाम का डेटा होगा, ठीक है। और उसके बाद हम लोग करली ब्रैकेट अपनी ओपन कर लेंगे और इसके अंदर होने वाली कुछ प्रॉपर्टीज़। तो भाई स्टूडेंट का नेम होगा, ठीक है, तो नेम के लिए एन ले लेते हैं और स्टूडेंट का नेम मान लो तीस कैरेक्टर तक का हो सकता है, आप जितना चाहो उतना ले, ले, ले सकते हो, मैं तीस ले रहा हूँ यहाँ पे। फिर उस स्टूडेंट का क्लास होगा, तो क्लास मान लो दस कैरेक्टर का हो सकता है, ठीक है, मेरे केस में। और फिर मैं ले लेता हूँ इंट रोल, तो ठीक है, रोल नंबर इंटीजर ले लेते हैं, रोल नंबर हो जाएगी उसकी। और उसके बाद ले लेते हैं कैर डेट, ठीक है। तो डेट मान लो ट्वेल्व लेटर का, ठीक है। तो ये हो गए हम लोगों की स्ट्रक्चर डिफाइन। अब इस स्ट्रक्चर को कंट्रोलर वेरिएबल बनाना पड़ेगा, उसके लिए मैं यहाँ पर बस एक एस लिखूंगा। ये एस जो है ना, अब इस स्टूडेंट वाली स्ट्रक्चर को कंट्रोल करेगा, ठीक है। अब हमको जाना है वापस से अपने इनपुट में, तो नीचे आ जाते हैं, ठीक है। वाइड इनपुट हमने बना लिया था, अब इसको इंटर करते हैं, ठीक है। इंटर हो गया। अब सबसे पहली बात कि हम लोगों को सिस्टम का करंट डेट निकालना होगा, ठीक है। इनपुट में हम लोग करने वाले क्या हैं, देखो स्टूडेंट का नेम लेंगे, स्टूडेंट का क्लास लेंगे, ठीक है, और उस स्टूडेंट का रोल लेंगे। और स्टूडेंट को जो है ना डेट डालने की ज़रूरत नहीं है, डेट हम लोग ऑटोमेटिकली सिस्टम से फेच करेंगे, जो भी आज की डेट होगी वो हम लोग के पास आ जानी चाहिए। तो मैं जल्दी से डेट को निकाल लेता हूँ। तो उसके लिए मैं एक वेरिएबल लेने वाला हूँ कैर माई डेट नाम का, ठीक है, और इसमें ट्वेल्व कैरेक्टर तक हम लोग लिख सकते हैं, ओके। अब जो है कि हम लोग लोकल टाइम का यूज़ करेंगे डेट निकालने के लिए, तो बस करते हैं। हाँ तो गाइज ये सब करने के बाद जो है कि हम लोगों ने सक्सेसफुली डेट निकाल लिया होगा अपने इस माई डेट वाले वेरिएबल में। तो इसको प्रिंट करके पहले देख लेते हैं भाई हो क्या रहा है, ठीक है। प्रिंट एफ में चले जाते हैं और उसके बाद हम लोग ले लेते हैं परसेंट एस, ठीक है, और बस माई डेट को प्रिंट कर देते हैं और देखते हैं कि इसकी आउटपुट क्या आती है। तो इस प्रोग्राम को रन करेंगे अब हम लोग। तो आप देखो कुछ एरर आ रहा है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, एरर सॉल्व करते हैं। तो देखो एरर क्या आ रहा है, इनवैलिड डेट टाइप जनवरी, ओके ठीक है, लाइन नंबर 56, ओके ओके, यहाँ पर जो है कि लोकल की स्पेलिंग गलत हो गई थी, तो L O C A local, ठीक है, लोकल टाइम ये वाला, ये हमको चाहिए, ओके। तो अब बस इसको रन करते हैं फिर से एफ नाइन से, ओके। तो ये बोल रहा है डिस्प्ले अनडिफाइन है, हाँ तो डिस्प्ले को अभी फ़िलहाल कमेंट कर देते हैं, ओके। तो अब रन होना चाहिए। हाँ तो अब हम लोग पहले वन में जाएंगे, तो सिंपली सी बात है हम लोग को डेट आना चाहिए हम लोगों के पास। अच्छा अब देखो कोई भी आउटपुट नहीं आया, ऐसा क्यों हुआ? हम मैंने वन दाबा, ठीक है, और कोई भी आउटपुट नहीं आया। आउटपुट आया, हुआ क्या ये समझो, ऊपर आओ, ये हो क्या आ रहा है ना, ये जैसे कि जैसे ही वो डेट प्रिंट हो रहा है उसके बाद सी एल एस हो जा रहा है, C L S means screen clear हो जा रही है और फिर से यही मेन्यू प्रिंट हो जा रहा है। तो हम लोगों को एक वे चाहिए, ठीक है, जिससे कि हम लोग ऐसा होने से रोक सकें, ठीक है। इसके लिए हम लोग नीचे जाएंगे, ठीक है, स्विच केस के बाहर आएंगे, ठीक है। स्विच केस के जस्ट बाहर लिखने वाले हम लोग गेट सी एच, मीन्स कि बस हम लोग एक कैरेक्टर दबने तक का वेट करेंगे, उसके बाद इसके आगे का प्रोसेस होगा, ठीक है। तो बस एफ नाइन से प्रिंट कर देते हैं फिर से, मीन्स रन कर देते हैं और वन दाबते हैं। और अब देखो आज, आज की डेट आ चुकी है, ठीक है, इक्कीस बारह दो हज़ार बीस। तो यानी कि हम लोगों ने डेट सक्सेसफुली निकाल लिया, ओके, ठीक है। प्रोग्राम को एग्जिट कर देते हैं आप, ठीक है। ये काम हो गया हम लोगों का। और इससे पहले जो है कि हम लोग एक मैसेज भी यहाँ पे प्रिंट कर देते हैं प्रिंट एफ की मदद से। यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं press any key to continue, ठीक है, press any key to continue. और इससे पहले कुछ स्लैश एन मार देते हैं, ओके, लुकिंग बेटर। अब नीचे चलते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक हम लोगों ने डेट ले लिया था, इनपुट की काम में हम लोगों ने डेट ले लिया था। अब ये डेट अभी माई डेट वाले वेरिएबल में है, ठीक है। इससे निकाल के मेरे को इस डेट को डालना है, ऊपर आ जाओ आप, ठीक है, स्ट्रक्चर वाले डेट वेरिएबल में, यानी कि एस डॉट डेट में, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे S T R C P Y का, ठीक है। तो प्रिंट स्टेटमेंट को हटा देते हैं यहाँ से और डायरेक्टली लिखते हैं एस टी आर, ठीक है, सी पी वाई, ठीक है, एस टी आर कॉपी। तो कॉपी करना है एस डॉट डेट में, ठीक है, जो स्ट्रक्चर की डेट है, और कहाँ से करना है तो माई डेट से करना है, ठीक है। बस ये काम हो जाना चाहिए, ठीक है। अब हमारे स्ट्रक्चर वाले डेट में माई डेट की डेटा जा चुकी है। अब जो है कि हम लोग अपना फाइल हैंडलिंग ऑपरेशन स्टार्ट करने वाले हैं, उसके लिए हम लोग फिर से ऊपर आएंगे, ठीक है। अब हम लोगों को यहाँ पे जाना होगा, ठीक है, फिर से मेन फंक्शन के ऊपर। अब हम लोग यहाँ पे लेने वाले हैं F I L E file and then asterisk F P, file का एक पॉइंटर हम लोग यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लॉन्ग में स्टोर करने वाले हैं long S Z equals to, ये साइज ऑफ इसका, इसका मतलब साइज ऑफ स्ट्रक्चर हम लोग लिख-, लिखने वाले हैं, तो ये लिखेंगे साइज ऑफ, और एस जो वेरिएबल है स्ट्रक्चर का रेफरेंस, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो साइज ऑफ एस वो एस जेड के पास है। ये दो चीज़ें मेरे पास ग्लोबल स्कोप में मतलब रखी हुई है, ठीक है, मेन फंक्शन के बाहर। अब हम लोग चाहते हैं वापस से अपने इनपुट में, ठीक है। तो इस विंडो को मैं बंद कर देता हूँ, हम लोगों को ज़्यादा स्पेस मिलेगा, ठीक है। तो इनपुट में मैं आ गया। अब जो है कि एफ पी जो हम लोगों ने बनाया था उसका यूज़ करेंगे, F P equal to F open, मतलब हम लोग एक फ़ाइल को ओपन करने जा रहे हैं, ठीक है। तो कौन सी फाइल भाई, कुछ भी हो सकता है, नाम आप कुछ भी डाल सकते हो। मान लो मैंने ले लिया S T U D stud, ठीक है, stud dot T X T, ठीक है। टी एक्स टी लगाना ज़रूरी नहीं है बट लगा देते हैं, ठीक है। तो उसके बाद इसको किस मोड में ओपन करना है ये बताना होता है, ठीक है। तो ए भी ले लेते हैं अपेंड इन बाइनरी मोड में, ठीक है, क्योंकि हमको इसको खोलना भी है और इसमें राइट भी करना, ठीक है। तो अगर ये स्टूड नाम की फाइल नहीं होगी तो ये एफ ओपन जो है ना इस फाइल को क्रिएट कर देगा हमारे लिए, फर्स्ट टाइम में फाइल को क्रिएट करेगा और उसके बाद आगे जो भी हम लोग लिखेंगे वो होगा। तो आगे क्या हमको चाहिए, हमको चाहिए स्टूडेंट का नेम, इंटर स्टूडेंट नेम, ये प्रिंट कर देते हैं। और एफ फ्लश अब हम लोग यूज़ करने वाले हैं, ठीक है, F flush S T D in, इसका क्या यूज़ है F plus S T D in का, ये क्या करता है कि आपके इनपुट बफर को जो है ना खाली कर देता है। जैसे कि हम लोगों ने मान लो हम लोगों ने फाइव डाल के इंटर मारा, तो यार फाइव तो इस यहाँ पर आते हैं, ऊपर आते हैं। मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। मैंने यहाँ पर जो है ना वन दाब के इंटर योर चॉइस ये बोल रहे हैं, ठीक है। मैंने वन दाब के इंटर दाबा, मैंने दो कीज दाबी है, याद रखना। पहले पहले तो मैंने वन दाबा है और फिर मैंने इंटर दाबा है, तो वन तो इस परसेंट डी ने ले लिया, ठीक है, क्योंकि वन एक इंटीजर वैल्यू था, परसेंट डी ने वन को ले लिया, ठीक है। लेकिन इंटर अभी भी हमारे बफर के अंदर है, ठीक है। और अब हम लोग जो है ना नीचे में जो है कि हम लोगों को स्टूडेंट का नेम चाहिए, तो नेम में भाई फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों होता है। अगर हम यहाँ पे स्कैन एफ यूज़ करेंगे तो हमको ये F plus S T D in करने की कोई ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि स्कैन एफ जो है ना कि स्पेस वाला नेम को नहीं लेता। मतलब मतलब कि अगर मैं लिखूंगा अब्दुल मुकीत तो अब्दुल और स्पेस मुकीत लिखना है मुझे, ठीक है। अगर मैं स्कैन एफ यूज़ करूँगा ना तो सिर्फ अब्दुल को ले लेगा और मुकीत को छोड़ देगा। तो मेरे को दोनों नेम चाहिए, तो इसके लिए हम लोग गेट गेट एस यूज़ करेंगे। अब उसका काम ये होता है कि भाई उसको जो है ना इनपुट बफर खाली चाहिए, नहीं तो जो हम लोगों ने वन दाब के इंटर दाबो वो इंटर को ले लेगा एज अ नेम और फिर आगे भाग जाएगा आपका इनपुट। तो इसलिए हम लोग इसको यहाँ पे खाली कर रहे हैं। मैं यहाँ पे आप लोगों को कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, वीडियो हो सकती है थोड़ी लंबी जाए, बट आप लोग बहुत सी चीज़ सीखोगे कि ये क्यों यूज़ किया जा रहा है, वो क्यों नहीं यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। तो गेट एस से मैंने क्या बोला कि आ, इसमें नेम के बीच में स्पेस भी ये अलाउ कर सकता है, तो एस डॉट एन ए में ले लेंगे, ठीक है ना। एस जो हम लोग का स्ट्रक्चर है और एन ए जो था नेम के लिए वेरिएबल लिया गया था, ठीक है। अब करते हैं print F enter class, okay. इसको भी गेट गेट से ही लेंगे हम लोग, इसको हम लोग लेंगे एस डॉट सी एल में, ठीक है। तो गेट एस लगा रहे हैं तो हम लोग फिर से F plus S T D in का यूज़ करेंगे, हम लोग सेफ साइड रहेंगे, ठीक है। ये हो गया नेम और क्लास, ये दो चीज़ें मैंने ले ली। अब मेरे को चाहिए रोल, ठीक है। रोल तो सिंपल एक इंटीजर है, तो हम लोग स्कैन एफ का यूज़ करेंगे, ठीक है, और लिखेंगे यहाँ पे परसेंट डी, ठीक है। और उसके बाद कहाँ जाना चाहिए, ये रोल जाना चाहिए M percent S dot R L में, ठीक है। ये रोल भी चला गया। और उसके बाद जो है कि अब हम लोगों के पास पूरा डेटा आ चुका है। हम लोगों ने डेट पहले ही डाल दिया था, ठीक है, एस डॉट डेट में एस डॉट नेम हम लोगों ने ले लिया है, ठीक है, क्लास भी ले लिया, रोल भी ले लिया। अब बस हम लोगों को ये जो फाइल ओपन है इसमें हम लोगों को राइट कर देना है ये डेटा। तो राइट करने के लिए एफ राइट नाम का मेथड है, फंक्शन है, सॉरी, एफ राइट, ठीक है। एफ राइट में जो है ना कुछ पैरामीटर्स लगने वाले हैं। तो सबसे पहले इसको चाहिए भाई कि स्ट्रक्चर का आपका रेफरेंस क्या है, तो वो स्ट्रक्चर का रेफरेंस हम लोगों का है एस, ठीक है। तो एम परसेंट एस यानी उसका एड्रेस चाहिए हमको, ठीक है। उसके बाद हम लोगों को चाहिए साइज ऑफ स्ट्रक्चर, तो एस जेड मैंने ऊपर डिफाइन कर रखा है, ठीक है। उसके बाद कितने रिकॉर्ड हम लोग राइट कर रहे हैं, तो भाई एक बार में एक रिकॉर्ड राइट हो रहा है, ठीक है। तो अब कहाँ राइट हो रहा है रिकॉर्ड, तो इसको चाहिए फाइल का पॉइंटर एफ पी। तो अब देखो आप ये एफ पी से ही फाइल ओपन हुई ना, तो ये बता रहा है अच्छा ठीक है स्टूड डॉट टी एक्स टी, ठीक है, यहाँ राइट करना है। तो इसको हम लोगों ने अपनी चार चीज़ें दे दी। उसके बाद जो है कि हम लोग एक मैसेज प्रिंट कर देंगे यूज़र के इंफॉर्मेशन के लिए कि हाँ रिकॉर्ड सेव सक्सेसफुली, ठीक है, ये हम लोगों ने कर दिया। और इसके करने के बाद हम लोग फाइल को क्लोज कर देंगे, एफ क्लोज। और इसके बाद ये पूछेगा कौन सी फाइल को क्लोज करना है भाई, तो एफ पी जो भी फाइल पॉइंटर में फाइल थी, मतलब कि S two dot T X T, यहाँ देख लो आप एफ पी इक्वल टू ये, ठीक है ना। तो ये हो चुका हम लोगों का इनपुट का मेथड रेडी। तो अब इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो टेक एडमिशन में आ जाते हैं, ठीक है। तो वेट एक सेकंड, मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहता हूँ। पहले मैं अपना फाइल एक्सप्लोरर खोलूँगा, फाइल एक्सप्लोरर और डेस्कटॉप पे चले जाते हैं और उसके बाद TheBloodCoders, ये फोल्डर है, ठीक है। यहाँ आप देखोगे कि ई एक्स ई फाइल है, डॉट ओ फाइल है, डॉट सी फाइल है, ठीक है। अभी यहाँ पर कोई भी स्टूड डॉट टी एक्स टी फाइल नहीं है। जैसे ही मैं यहाँ पे जो है कि आउटपुट कंसोल को यहाँ रखने वाला हूँ, हाँ ठीक है, इसको इधर साइड में रखते हैं थोड़ा नीचे ताकि आप लोग देख सको, ठीक है। जैसे ही मैं यहाँ पे वन करूँगा फाइल क्रिएट होने वाली है, ठीक है। मैंने वन किया, फाइल क्रिएट हो गई स्टूड डॉट टी एक्स टी। अभी ब्लैंक होगी, उसमें कोई डेटा नहीं होगा क्योंकि मैं हम लोगों ने अभी डेटा डाला ही नहीं है, ठीक है। तो नेम में डाल देते हैं, मान लो एक्सेल ब्लेस, ठीक है, एक्सेल ब्लेस डाल दिया। इसकी क्लास डाल देते हैं, मान लो क्लास भाई नाइन का बंदा है, ठीक है। और उसके बाद रोल नंबर मान लो इसकी ट्वेल्व है। तो इसने बोल दिया रिकॉर्ड सेव सक्सेसफुली। अब कंटिन्यू करते हैं। अब फाइल को हम लोग ओपन करेंगे डायरेक्टली नोटपैड में, देखेंगे, देखो एक्सेल ब्लेस क्लास नाइन और ये कुछ एरो आ रहा है, उसको आप छोड़ दो और आज की डेट, ठीक है। तो बस ये हम मतलब कि डेटा हम लोगों का फाइल में सक्सेसफुली सेव हो रहा है। अब आप देख भी सकते हो इसको। अब जीरो से हम लोग कर देते हैं इसको एग्जिट, ठीक है। ये हो चुका है एग्जिट। अब वापस आ जाते हैं कोड ब्लॉक पे। तो यानी इनपुट हम लोगों का ढंग से काम कर रहा है भाई, इनपुट तो हो गया। अब डेटा को डिस्प्ले करना है, ठीक है। डिस्प्ले के लिए हम लोगों ने टू पर बनाया था, ठीक है, स्टूडेंट इन्फो, तो जिसमें डिस्प्ले को कॉल करना है। तो अब हम लोग बनाएंगे अपना डिस्प्ले मेथड, डिस्प्ले फंक्शन, ठीक है। तो वाइड डिस्प्ले, ठीक है, वाइड डिस्प्ले, इसके अंदर क्या होना चाहिए, ठीक है। इसके अंदर कुछ नहीं करना, हम लोगों को जो है ना इस टू डॉट टी एक्स टी फाइल को ओपन करना है, ठीक है। और उसके बाद उसमें जो भी डेटा है, ठीक है, उसको बस डिस्प्ले कर देना। यही गेम खेलना है हम लोगों को। तो सबसे पहले करते क्या है कि सबसे पहले सिस्टम लिखते हैं यहाँ पे, सिस्टम सी एल एस, कुछ भी है उसको क्लियर कर लेते हैं। सी एल एस होता है क्लियर स्क्रीन के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले स्क्रीन क्लियर कर ली हम लोगों ने, उसके बाद कुछ प्रिंट कर लेते हैं।
ठीक है, सबसे पहले ये कॉलम्स आ जाएंगे, name, class, roll and date. अब आप बोलोगे percent thirty, percent dash thirty S, ये क्या है? कुछ नहीं है भाई, मतलब नेम के बाद मैं कह रहा हूँ कि थर्टी स्पेसिंग ऑलवेज छोड़ना, ठीक है। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो मान लो किसी का नेम बड़ा है, किसी का नेम छोटा है, तो अलाइंग परफेक्टली नहीं होगा। ऐसा करने से अलाइनमेंट आपकी एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होगी, ठीक है। तो सबसे पहले ये हम लोग प्रिंट कर देंगे। उसके बाद हम लोगों को फाइल को ओपन करना है, तो सेम मेथड है, ये वाला जो लाइन है इसको हम लोग कॉपी करेंगे यहाँ, ठीक है। इसमें कुछ चेंजेस होगा। अब हम लोगों को अपेंड इन बाइनरी मोड नहीं चाहिए, बल्कि रीड इन बाइनरी मोड चाहिए। हम लोग फाइल को रीड कर रहे हैं, ना कि राइट कर रहे हैं, ठीक है। तो बस हो गया। उसके बाद हम लोग अपना वाइल लूप लिखेंगे, ठीक है। अब वाइल के अंदर एफ रीड नाम का एक मेथड है, ठीक है, एफ रीड, और ये भी जो है गाइस सेम पैरामीटर लेता है जो हम लोगों का एफ राइट लेता है। तो मैं सीधा सीधी यहाँ से कॉपी कर लूँगा, ठीक है, पैरामीटर दे दिए, ठीक है। उसके बाद इसका अगर रिटर्न वैल्यू वन के बराबर आया तो इसका मतलब मेरे पास डेटा है, हमको रिकॉर्ड प्रिंट करना है। तो अब प्रिंट क्या करना है, तो ये वाली लाइन को कॉपी कर लेंगे पहले, ठीक है, जिससे हम लोग कॉलम प्रिंट कर रहे हैं, ठीक है। आप देखो, आ, हाँ, सब, सबसे पहले नेम, तो नेम कहाँ से आने वाला है, नेम आने वाला है हम लोगों के पास एस डॉट एन ए से, ठीक है। एस याद रखना स्ट्रक्चर का वेरिएबल है, एस डॉट एन ए। यहाँ से नेम हो गया। क्लास के लिए सी एल है, ठीक है, तो S dot C L, okay. Roll के लिए एस डॉट आर एल हो जाएगा, ओके, और एस डॉट डेट, डेट के लिए एस डॉट डेट, ओके। तो जब तक ये वाइल लूप में डेटा आता रहेगा, मतलब एफ रीड का रिटर्न वैल्यू वन आता रहेगा, तब तक ये चीज़ें प्रिंट होती रहेगी, यानी हमारा पूरा रिकॉर्ड प्रिंट हो जाएगा। और जब ऐसा हो जाएगा मीन हम लोग वाइल लूप के बाहर चले जाएंगे। जब हम लोग चले जाएंगे तो फिर से हम लोग फाइल को क्लोज करने वाले हैं, तो मैं बस इसे कॉल करूँगा यहाँ भी, ठीक है, फाइल को क्लोज कर देंगे। हाँ तो गाइज अब इसको रन करके देख लेते हैं, ठीक है। तो हम चले जाएंगे स्टूडेंट इन्फो यानी कि टू पर। तो टू पे देख लो एक रिकॉर्ड था हम लोग के पास एक्सेल विलेज नाम का, और क्लास नाइन और रोल नंबर ट्वेल्व। तो ये डिस्प्ले हो रहा है, यानी ये सही है, ठीक है। अब एक और रिकॉर्ड डाल देते हैं, मान लो मैं अपना नाम डाल देता हूँ, ठीक है, क्लास मैं डाल देता हूँ इसके लिए नाइन, ठीक है, और मैं डाल देता हूँ रोल नंबर मान लो थर्टीन है, ओके। रिकॉर्ड सेव सक्सेसफुली, और फिर से टू पे जाएंगे, ठीक है, और अब्दुल मुकीत, ठीक है, क्लास नाइन, रोल नंबर थर्टीन, और आज की डेट भी है, ओके ग्रेट। अब जाते हैं ज़ीरो पे, एग्जिट फिर से हो जाते हैं। तो हम लोगों ने अपना दो मेन्यू सक्सेसफुली बना लिया, इनपुट और डिस्प्ले, ठीक है। अब थर्ड मेन्यू देखते हैं। थर्ड में हम लोगों को बनाना है सर्च, ठीक है, तो सेम करेंगे, ठीक है, केस थ्री लेंगे यहाँ पे, ठीक है, और उसके बाद लिखेंगे सर्च, ठीक है, और बस ब्रेक कर देंगे इसको भी। ठीक है गाइस, तब हम नीचे चले जाते हैं और बनाते हैं वाइड सर्च। ठीक है, वाइड सर्च, ओके। अब सर्च में हम लोगों को करना ये है कि सर्च में भी हम लोग जो है ना एक तरह से चॉइस बनाने वाले हैं, मतलब सर्च में हम लोगों ने सर्च बाय रोल और सर्च बाय नेम दो तरह से करना है। ठीक है, तो उसके लिए मैं जल्दी से एक मेन्यू बना देता हूँ। तो इसमें भी हम लोगों ने वैसे ही सेम एक वाइल वन लिया है कि इसको भी मेरे को इन्फानाइट तक चलाना है। ठीक है, तो इसमें भी हम लोगों ने वन में ले लिया जैसे सर्च बाय रोल, और सेकंड पे ले लिया सर्च बाय नेम। थर्ड पे एक और मेन्यू लेंगे, ठीक है, थर्ड पे नहीं बल्कि ज़ीरो पे लेंगे और उसका नाम डालेंगे बैक टू मेन मेन्यू। ठीक है, तो हम कर देते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद इंटर योर चॉइस, ठीक है, ये भी हो गया। अब उसके बाद चॉइस में कर देते हैं, सबसे पहले केस ज़ीरो को डील करते हैं। तो केस ज़ीरो, इस केस में एग्जिट नहीं करना, हमको इस केस में जाना है मेन मेन्यू पे। तो हम लोग जो है ऊपर आएंगे, ठीक है, और देखेंगे कि ये मेन, ये भी तो एक फंक्शन है, इसको भी कॉल किया जा सकता है। हम लोग बेसिकली इसको कॉल कर देंगे अपने सर्च वाले में। ठीक है, तो नीचे आते हैं, ठीक है, ये डिस्प्ले हुआ, ये है सर्च। तो सर्च के केस ज़ीरो में जो है कि हम लोग मेन को कॉल कर देंगे और, अ, ब्रेक कर देंगे। ठीक है, इसके आगे एग्जीक्यूशन नहीं चाहिए मुझे, फॉल थ्रू नहीं चाहिए। ओके, अब केस वन में ले लेंगे। ठीक है, केस वन में सर्च बाय रोल इस नाम का एक फंक्शन हम लोग बनाने वाले हैं। ठीक है, और इसको भी ब्रेक कर देंगे। ठीक है, तो बस अब अभी इतना ही रहने दो और डिफ़ॉल्ट में डाल देते हैं इनवैलिड चॉइस। तो डिफ़ॉल्ट में अगर इस सब के अलावा किसी ने कुछ और डाला तो उसको प्रिंट हो जाएगा बाय इनवैलिड चॉइस है। ओके, तो ये हो गया। अब बाहर आते हैं, सबसे पहले इस नाम का फंक्शन बनाते हैं, तो वही लिखेंगे वाइड, ठीक है, सर्च बाय रोल। तो रोल के अकॉर्डिंग हम लोगों को सर्च करना है, इसमें रोल के अकॉर्डिंग सर्च करना है। ठीक है, तो हम लोगों को चाहिए होगा रोल, तो उसके लिए हम लोग लेंगे कुछ इंट। ठीक है, इंट लेने वाला हूँ मैं, एक आर एल लूँगा, ठीक है, आर एल और एक एफ लूँगा जिसका करंट वैल्यू है ज़ीरो। ठीक है, अब हम लोग लेंगे अपना रोल जिसको सर्च करना है, तो इंटर रोल टू सर्च, कुछ इस तरह का मैसेज लिख देंगे। ओके, उसके बाद स्कैन एफ की मदद से, ठीक है, तो इस वाले आर एल वाले इंट में हम लोगों ने जो अभी जिस रोल को आपको सर्च करना उसको स्टोर कर लिया, ठीक है। तो अब इसके बाद जो है कि हम लोग करने वाले क्या है कि ऊपर आएंगे डिस्प्ले में जो फॉर्मेटिंग हम लोगों ने की थी, ये, ये इस लाइन को मेरे को चाहिए, ये लाइन, ठीक है, ये लाइन हम लोग लेंगे और यहाँ पे प्रिंट कर देंगे ये लाइन। ओके, ठीक है, तो इससे हम लोगों का फॉर्मेटिंग जो है कि प्रिंट हो जाएगा। इसके बाद जो है कि हम लोगों को फाइल ओपन करना है और बारी-बारी से सारे रिकॉर्ड को पढ़ना है और मिलाना है कि भाई क्या ये रोल रिकॉर्ड की रोल और आरएल की रोल सेम है, अगर है तो उसको प्रिंट कर देना। तो हम लोग ऊपर आते हैं अपने डिस्प्ले वाले फंक्शन में जो हम लोगों ने बनाया था, ये मैं यहाँ से ये पूरा वाइल लूप मैं कॉपी कर लूँगा, ठीक है। इस वाइल लूप को कॉपी करके हम डाल देंगे अपने सर्च बाय रोल में, ठीक है। ये वाइल लूप हम मैंने डाल दिया। अब सुनो, अब मेरे को वाइल लूप के अंदर जाना है, ठीक है, वाइल लूप के मैं अंदर हूँ, ठीक है। इसके बाद अब मेरे को चेक करना है कि अगर, ठीक है, ये जो आर एल है जो यूज़र ने डाला कि इस रोल को सर्च करो, अगर ये बराबर है, ठीक है ना, किसके, एस डॉट आर एल के स्ट्रक्चर का जो आर एल है, ठीक है, उसके बराबर है, तो हम लोग यहाँ पे प्रिंट नहीं करेंगे, बल्कि हाँ प्रिंट करेंगे और उसके साथ साथ हम लोग ये एफ का वैल्यू भी चेंज कर देंगे। तो हम बोलेंगे एफ इक्वल टू वन, मतलब मिल चुका है, ठीक है। और उसके बाद प्रिंट करना है ये चीज़ें, ठीक है, ये चीज़ प्रिंट कर दिया मैंने और उसके बाद मैं इसको ब्रेक कर दूंगा कि अब आगे खोजने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हम लोगों को जो मिलना था वो मिल गया। अब ब्रेक होगा तो ये हमेशा लूप टूटता है, तो लूप यहाँ पे कौन है देख लो, ये if statement है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक इफ है और यहाँ पर है लूप, ठीक है। तो ये लूप टूटेगा, उसके बाद ये प्रोग्राम यहाँ जाने वाला, तो यहाँ जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग फाइल को कर देंगे क्लोज, क्योंकि अब फाइल से मेरे को मतलब है नहीं, ठीक है। तो मैं बोल दूंगा F close F P, file को मैंने क्लोज कर दिया। अब उसके बाद मैं चेक करूँगा इफ़ अगर एफ का वैल्यू ज़ीरो है तो यानी कि रिकॉर्ड नहीं मिला जो भी हम लोग खोज रहे थे, तो बस यहाँ पे हम लोग लिख देंगे इल्स, अगर ऐसा नहीं है, यानी कि अगर एफ का वैल्यू वन है, यानी कि रिकॉर्ड मिला था, प्रिंट तो हम लोग ऑलरेडी कर ही चुके हैं ऊपर, बस यहाँ पे लिख देंगे रिकॉर्ड फाउंड सक्सेसफुली, ठीक है। तो सर्च बाय रोल ये अब हम लोगों का काम करना चाहिए, तो अब इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो चुका है, पहले स्टूडेंट इन्फो में जाएंगे, ठीक है। आप देख लो एक्सेल ब्लेस का रोल नंबर ट्वेल्व है और अब्दुल मुकीत का रोल नंबर थर्टीन है। तो ये थर्टीन रोल नंबर वाले को हम लोग ट्राई करते हैं खोजने का। तो ठीक है, थ्री पे जाएंगे, ठीक है, थ्री पे सर्च है, ओके, सर्च में गए और फिर से प्रोग्राम ने हम लोगों को वापस से फेंक दिया। तो ऐसा क्यों हुआ देख लेते हैं, ठीक है। तो सर्च, ओके, तो हम लोग थ्री में गए होंगे कुछ इस तरह से। हम्म तो देखो थ्री में जो है ना हम लोगों ने इंटर योर चॉइस तो लिखा है, बट चॉइस के लिए लिया नहीं है स्कैन एफ, तो ये लेना होगा स्कैन एफ, ठीक है। परसेंट डी लेंगे एंड सी एच में डाल देंगे, चॉइस वाला वेरिएबल यहाँ पर होना चाहिए। हाँ देखो सी एच है, ठीक है। तो ये इस यही वजह थी कि वो वेट नहीं किया। ओके, फिर से इसको रन करते हैं और अब जाते हैं थ्री में, ठीक है। तो थ्री में चलेगा, ठीक है। Search by roll and search by name, दो ऑप्शन आ गया। अब मैं वन में जाऊंगा कि सर्च बाय रोल करना है, तो भाई रोल क्या है, तो रोल नंबर ट्वेल्व थर्टीन है, सॉरी अब्दुल मुकीत वाले रिकॉर्ड का रोल नंबर थर्टीन था। अब इंटर करते हैं तो अभी आया कि रिकॉर्ड नॉट फाउंड, ठीक है। तो बैक करके देखते हैं कि भाई थर्टीन ही था या नहीं था। तो हाँ रोल नंबर थर्टीन था। ओके, तो फिर से एक बार ट्राई करते हैं। सर्च में आएंगे, ठीक है, सर्च बाय रोल है, ठीक है, और roll to find roll number twelve he try करते हैं मान लो, ठीक है। ट्वेल्व में भी आ रहा है रिकॉर्ड नॉट फाउंड, तो ऐसा क्यों हो रहा है ये इसको देख लेते हैं पहले। तो हाँ देखो फाइल हम लोगों ने ओपन ही नहीं की है, हम लोगों ने सब कुछ कर रखा है बट फाइल ही नहीं ओपन की है, तो होगा कैसे। तो एफ पी जो है ना, तो फिर से फाइल ओपन कर लेंगे, रीड इन बाइनरी मोड में ओपन करना है हमको। फाइल मैंने ओपन की थी शायद, नहीं नहीं, ठीक है। तो हम लोगों ने फाइल ओपन नहीं की है, तो सिंपल सी बात है, यहाँ से कॉपी करेंगे डिस्प्ले वाले फंक्शन से और नीचे जाएंगे सर्च में, ठीक है, फाइल ओपन करना। ओके, अब ये काम करना चाहिए और अब मैं इसको यहाँ से हटा सकता हूँ आई थिंक, ठीक है। तो अब देखते हैं, ठीक है, सर्च में गया, वन में गया, सर्च बाय रोल और रोल नंबर थर्टीन। ओके, तो थर्टीन पे है अब्दुल मुकीत। ओके, तो सर्च ऑल्सो काम कर रहा है अब हम लोग का। अब हम लोगों को सर्च में जो है ना सर्च बाय नेम वो भी बनाना है। तो सर्च बाय नेम के लिए कुछ नहीं है, सर्च में जाएंगे और उसमें केस करेंगे, केस टू पे सर्च बाय रोल, ये कॉपी करने वाला हूँ मैं यहाँ से यहाँ तक, और रोल की जगह पे मैं यहाँ नेम लिख दूंगा, नेम। अब कुछ नहीं है, नीचे आऊँगा मैं और ये जो मेरा मेथड है, ये जो मेरा फंक्शन है ना, इसको मैं पूरा का पूरा ही कॉपी करने वाला हूँ यहाँ पर, कॉपी एंड देन पेस्ट, ठीक है। इसका नाम चेंज करूँगा मैं सर्च बाय नेम। हाँ ठीक है, तो अब नेम के लिए कुछ लेना पड़ेगा हमको, कैर मान लो एन ए ले लेता हूँ, ठीक है। एन ए में थर्टी कैरेक्टर तक का नेम आपका स्टोर हो सकता है, ठीक है। मेरे को एफ चाहिए, आर एल मेरे को नहीं चाहिए, ठीक है। इंटर नेम टू सर्च लिख देते हैं, ठीक है। और नेम लेने के लिए वही F flush S T D in का पहले हम लोग यूज़ कर लेंगे, ठीक है। ये कर दिया, उसके बाद गेट एस से हम लोग जो है कि ले लेंगे अपने एन ए वाले वेरिएबल में, ठीक है, जो भी यूज़र नाम सर्च करना चाहता है, ठीक है। फिर उसके बाद कॉलम प्रिंट और फाइल ओपन, और बस यहाँ पर जो है ना, यहाँ कंडीशन चेंज होगी, ठीक है। इसमें हम लोग यूज़ करने वाले हैं, हम लोग स्ट्रिंग को कंपेयर करेंगे, तो S T R C M P I use करने वाले हैं हम।
ठीक है, S T R C M P I, अब इसमें एन ए और एस डॉट एन ए, अगर ये दोनों, ठीक है, इक्वल आता है वैल्यू ज़ीरो के, ठीक है। S T R C M P I एक फंक्शन है, ठीक है। ये करता क्या है कि दो स्ट्रिंग को कंपेयर करता है, अगर दोनों स्ट्रिंग इक्वल है तो रिजल्ट आता है ज़ीरो, अगर लेफ्ट वाली स्ट्रिंग राइट वाली स्ट्रिंग से बड़ी है तो रिजल्ट आएगा माइनस वन, अगर राइट वाली स्ट्रिंग लेफ्ट से बड़ी है तो रिजल्ट आएगा वन, ठीक है। तो इतना डीपली नहीं जाना, हम लोगों को देखना है कि अगर भाई रिजल्ट ज़ीरो आता है यानी कि वो दोनों रिकॉर्ड मैच कर चुका है, तो एफ की वैल्यू वन एंड then वो रिकॉर्ड प्रिंट और उसके बाद मैसेज प्रिंट, बस और कुछ नहीं करेंगे इसमें। आई थिंक इसको भी एक बार टेस्ट कर लेते हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। तो एक बार पहले डिस्प्ले में चले जाते हैं और एक्सेल ब्लेज इसको सर्च करने का कोशिश करते हैं हम लोग सर्च बाय नेम के थ्रू। तो थर्ड में आएंगे, ठीक है, सर्च बाय नेम टू पे है, ओके। अब इंटर नेम टू सर्च, तो A X E L X L B L A Z E Blaze, okay. तो ये मिल गया। देखो मैंने एक्सेल ब्लेज छोटे में लिखा, ठीक है ना, बट फिर भी इसने काम किया क्योंकि S T R C M P I, I means होता है इग्नोर केस, मतलब छोटा बड़ा कुछ भी लिखोगे अगर आप एग्जैक्ट लिख रहे हो तो वो काम करेगा, ठीक है। तो अब इस बार कुछ अलग चीज़ें डालते हैं जो है ही नहीं, मान लो एच एच, तो एच एच तो है ही नहीं, तो रिकॉर्ड नॉट फाउंड लिखाएगा, ओके। तो हम लोगों का सर्च भी ढंग से काम कर रहा है। अब अगला मेन्यू है मॉडिफाई, तो मॉडिफाई हम लोग रोल के अकॉर्डिंग करने वाले हैं, ठीक है। तो इसको कर देते हैं पहले क्लोज, ठीक है। तो अब मॉडिफाई के लिए सबसे पहले ऊपर जाएंगे हम अपने मेन मेथड में और मॉडिफाई के लिए केस फोर पे एक मेथड कॉल कर लेंगे, केस फोर, इसको भी ब्रेक कर देना, ठीक है। तो अब कुछ नहीं है, नीचे आएंगे लास्ट में और मॉडिफाई नाम का एक फंक्शन बनाना होगा हम लोगों को। ये फंक्शन कुछ रिटर्न नहीं करेगा, ठीक है, वाइड मॉडिफाई, ठीक है। तो अब सुनो, मेरे पास जो सर्च में जो चीज़ें हैं सर्च बाय रोल में, मैं उसकी पूरी चीज़ कॉपी कर लूँगा अभी फ़िलहाल मॉडिफाई में, उसके बाद अकॉर्डिंगली उसको मॉडिफाई करेंगे। तो इसके अंदर मैं पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है, पेस्ट कर दिया मैंने, ओके। अब enter search to enter role to modify लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, रोल डालेंगे, ठीक है, और ये तो प्रिंट हो गई, फाइल ओपन होनी ही है, ठीक है, एफ रीड होगा, ये होगा। अब यहाँ पर जो है ना कि जब ये role S dot R L के बराबर होगा, मतलब इक्वल्स होगा, ठीक है। और एक चीज़ है, मॉडिफाई में हम लोगों को फाइल को रीड भी करना है और साथ साथ राइट भी करना है, तो आर बी प्लस मोड में ये होता है काम, ठीक है, read in binary plus mode, okay. तो अब यहाँ पे जब ये वन होगा ना, तो यहाँ पे हम लोगों को रिकॉर्ड प्रिंट नहीं करना है, यहाँ पे हम लोगों को जो है कि नया नाम मांगना है, तो हम लोग ले लेंगे प्रिंट एफ, ठीक है, और लिख देंगे इंटर न्यू नेम। तो enter new name new role new class, तो एक तरह से एक सेकंड ऊपर हम लोग जाते हैं, इनपुट में जाते हैं, इससे आप लोगों का टाइम चला जाएगा, मैं आपका टाइम सेव करना चाह रहा हूँ। तो ये मैं यहाँ से लेके यहाँ तक जब हम लोगों ने रोल डाला था, बस यहाँ तक मैं कॉपी करने वाला हूँ। अब वापस से आते हैं मॉडिफाई में, तो मॉडिफाई यहाँ है, ठीक है, तो इसको भी हटा देते हैं। ओके, यहाँ पे मैं पेस्ट करने वाला हूँ। ओके, स्टूडेंट नेम की जगह पे मान लो मैं लिख देता हूँ in enter new name. Okay, new name and then new class and then new roll. Okay, सब चीज़ें हम लोगों ने स्ट्रक्चर वाले वेरिएबल में ले लिया, ठीक है। अब उसके बाद कुछ नहीं करना। अब हम लोगों को जो है ना कि जब रिकॉर्ड को रीड करते हैं तो जो है कि फाइल पॉइंटर रिकॉर्ड के एक आगे वाले रिकॉर्ड पे होता है। मतलब अगर मैं इस रिकॉर्ड, इस फाइल को अभी सेव कर दूं, मान लो इसमें थ्री नेम्स है, ठीक है, अब्दुल मुकीत और मान लो कि एक्सेल ब्लेस और मान लो कि कोई ताहिर है, ठीक है। तो हम लोग मान लो कि एक्सेल ब्लेस जो सेकंड वाला रिकॉर्ड है उसको मॉडिफाई करना है, तो उसको करना है मॉडिफाई। अगर अभी कर दूंगा तो ताहिर वाली रिकॉर्ड मॉडिफाई हो जाएगी, उसके नेक्स्ट वाली रिकॉर्ड मॉडिफाई हो जाएगी। तो उसके लिए हम लोग जो है कि फाइल पॉइंटर को पीछे लाएंगे। तो फाइल पॉइंटर को एक पीछे लाना है एफ सीक मेथड से, वो उसको हम लोग आगे या पीछे ला सकते हैं। तो हम लोगों को पीछे लाना है, ठीक है। तो एफ सी के अंदर हम लोग डालेंगे एफ पी, उसके बाद डालेंगे हम लोग minus S Z, size of जो था हम लोगों का स्ट्रक्चर उसका माइनस, मतलब एक हम लोगों को कम करना और यहाँ पे वन लिखने वाले हम लोग, ठीक है। ये हो गया, मतलब पॉइंटर आ चुका है एक पीछे। अब हम लोगों को राइट कर देना है, तो एफ राइट हम लोगों ने यूज़ किया था, कंट्रोल एफ मैं यूज़ करके एफ राइट को खोजूंगा कि हम लोगों ने कहाँ पे यूज़ किया था, ठीक है। तो एफ राइट यहाँ यूज़ किया था, मैं इसको कॉपी करने वाला हूँ और मैं नीचे आने वाला हूँ वापस से अपने मॉडिफाई में। ओके, सीक करने के बाद हम लोग इसको राइट कर देंगे फाइल को, ठीक है। फाइल राइट हो गई, आप फाइल को क्लोज कर देंगे। क्लोज यहाँ पे नहीं करना, मेरे को क्लोज यहीं करना, ठीक है। अगर मॉडिफाई हो गया तो file close and then loop को ब्रेक कर देंगे। अब आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है। मॉडिफाइड सक्सेसफुली। अब इसको भी टेस्ट करके देख लेते हैं कि हम लोगों का मॉडिफाई फंक्शन काम कर रहा है या नहीं कर रहा। ठीक है, तो प्रोग्राम रन हो चुका है। पहले एक बार डिस्प्ले में चले जाते हैं। ठीक है, तो एक्सेल प्लेस की रोल नंबर है ट्वेल्व, इसको हम लोग मॉडिफाई कर देते हैं। ठीक है, तो फोर में आ जाते हैं। ठीक है, तो enter roll to modify, roll number twelve जो कि एक्सेल ब्लेस का था। ठीक है, तो हाँ, अब ये वाली लाइन जो है ये इसकी ज़रूरत नहीं थी हम लोगों को, ये कॉलम प्रिंट करने की, तो उसको हम लोग हटा लेंगे फ़िलहाल के लिए। पहले न्यू नेम डालते हैं। तो एक्सेल ब्लेस की जगह पे मैं इसमें डाल देने वाला हूँ, मान लो जूड शार्प। ओके, क्लास में डाल दूंगा बी सी ए मान लो, और ये बंदा इसका रोल नंबर मान लो फिफ्टीन है, वन फोर फाइव नहीं फिफ्टीन। ओके, बस रिकॉर्ड हो गई सेव। अब देखते हैं टू में डिस्प्ले करके। देखो एक्सेल ब्लेस की जगह पे अब क्या दिखला रहा है, Jude Sharp P C A and then roll number fifteen. Okay, तो यानी हम लोगों का मॉडिफाई भी काम कर रहा है। अब जो है बारी आती है डिलीट की, डिलीट है फाइव पे। ठीक है, तो अब ऊपर चलते हैं हम लोग।
देखो गाइस घबराना बिल्कुल नहीं है, C Language जो है ना बिल्कुल आसान लैंग्वेज है, अगर आपको ढंग से कॉन्सेप्ट है तो आप सब कर लोगे। तो सीधा सीधी केस फाइव करेंगे यहाँ पे हम, ठीक है, और लिखेंगे डी ई एल, क्योंकि डिलीट कोई कीवर्ड है सी प्लस प्लस का, तो हम लोग डी ई एल लिखने वाले हैं इस फंक्शन का नाम, बस ब्रेक कर देंगे, ठीक है। तो डेल नाम का फंक्शन है, ओके। अब नीचे आते हैं और बस करने वाले हम लोग वाइड डेल। अब देखो डिलीट के लिए भी जो है ना हम लोग रोल के अकॉर्डिंगली ही डिलीट करने वाले हैं, ठीक है। तो रोल के अकॉर्डिंग ही डिलीट होगा, तो थोड़ा सा काम मॉडिफाई ही वाला होगा। मीन्स हम लोग ये लेंगे inter role to modify, file भी ओपन होनी चाहिए मेरे ख्याल से। मैं इतना अभी कॉपी कर लेता हूँ, फिर देखता हूँ करना क्या है, ठीक है। तो मैंने इसको पेस्ट कर दिया यहाँ, इंटर रोल टू डिलीट पहले कर देते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब स्कैन एफ आर एल ये तो ले लिया भाई, इसकी ज़रूरत नहीं है। और मॉडिफाई से भी हम लोगों को ये हटाना भूलना नहीं है, ठीक है। तो मॉडिफाई से भी ये हटाना है प्रिंट वाला लाइन, मेरे को कॉलम प्रिंट नहीं करना है अभी, ओके। ये हो गया। फाइल को ओपन करेंगे, एफ पी से फाइल को ओपन करेंगे, रीड इन बाइनरी मोड में, प्लस नहीं चाहिए मेरे को, राइट नहीं करना है अभी। अब देखो गाइज एक फ़ाइल तो हम लोगों ने एफ पी से ओपन की है, ठीक है। अब इसमें हमको एक और फाइल ओपन करनी होगी, ठीक है। एक अदर फाइल भी चाहिए मेरे को डिलीट के लिए, तो उसके लिए मैं बनाने वाला हूँ एक और फाइल, ठीक है। फाइल, इसके बाद मैं एफ टी दूंगा, फाइल मतलब टेम्प्रोरी पॉइंट, फाइल टेम्प्रोरी, ठीक है, टेम्प फाइल, ओके। तो इसको कॉपी करूँगा मैं इसी लाइन को, यहाँ पर एफ पी की जगह मैं देने वाला हूँ एफ टी, और यहाँ पे मैं लिख दूँगा टेम्प डॉट टी एक्स टी, ठीक है। इसको ये भी मोड में लेंगे, इसको अपेंड इन बाइनरी मोड में चाहिए मेरे को, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास दो फाइल्स आ चुकी हैं, एक स्टूड डॉट टी एक्स टी जो ओरिजिनल फाइल है, एक टेम्प डॉट टी एक्स टी जो अभी हम लोगों ने जस्ट क्रिएट की है, जिसमें अभी कोई भी डेटा नहीं है। अब यहाँ पे हम लोग मैच करेंगे एक कंडीशन, अगर आर आर एल, ठीक है, जो रिकॉर्ड को आपको डिलीट करना है, ठीक है, वो बराबर है, मतलब इसी रिकॉर्ड को आपको डिलीट करना है एस डॉट आर एल के, तो हम लोग बोल देंगे भाई रिकॉर्ड मिल गया, मतलब जो रोल आपने डाला था वो रोल है यहाँ, रिकॉर्ड डिलीट हुआ है, ठीक है। अगर ऐसा नहीं है, मतलब जिसको डिलीट नहीं करना है उस रिकॉर्ड को हम लोग जो है ना अपनी टेम्प्रोरी वाली फाइल में राइट कर देंगे, ठीक है, एफ राइट की मदद से। तो ऊपर आते हैं, एफ राइट होगा मेरे पास, तो एफ राइट, एफ राइट, हाँ ठीक है, ये कॉपी करने वाला हूँ मैं। और देखो एफ राइट, अब देखो गौर से, एफ पी नहीं लेना हमको, एफ पी तो पुरानी वाली फाइल को ओपन किया था ना, हमको राइट करना है इस वाली फाइल में, एफ टी वाली फाइल में, टेम्प्रोरी वाली फाइल में, तो बस एफ टी यहाँ पे चेंज कर देंगे, ठीक है। एफ टी चेंज हो गया, बस बाकी सब सेम ही रहने वाला, ओके। अब सुनो, अब यहाँ जो है ना वाइल लूप, ठीक है, पहले पूरा नीचे चले जाओ आप, हाँ ठीक है, वाइल लूप का ब्रैकेट क्लोज हो गया और ये फंक्शन का ब्रैकेट क्लोज हो गया। ठीक है, अब ये वाइल लूप के बाद जो है कि मेरे को फाइल क्लोज करनी है, दोनों फाइल क्लोज करनी है, तो लूँगा मैं एफ क्लोज, एफ पी को क्लोज कर दूंगा और सेम कॉपी पेस्ट करूँगा एफ टी के लिए, दोनों फाइल क्लोज हो गई। ठीक है, अब मैं रिमूव कर दूंगा पुरानी वाली फाइल। देखो यहाँ पे हुआ क्या, हम लोगों ने एफ रीड से एक एक रिकॉर्ड निकाला इस टू डॉट टी एक्स टी की फाइल में। ठीक है, अभी इसमें तीन रिकॉर्ड है, रुको मैं फाइल को ओपन करके दिखाता हूँ आप लोगों को। ठीक है, तो ये देखो गाइस, तो जूड शार्प अब्दुल मुकीत, ठीक है, इसमें अभी मान लो दो रिकॉर्ड है। ठीक है, तो इसको समझो, मान लो मेरे को जूड शार्प वाली रिकॉर्ड को डिलीट करना है जिसका रोल नंबर मान लो ट्वेल्व है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया भाई इंटर रोल टू डिलीट ट्वेल्व, तो आर एल का वैल्यू ट्वेल्व है। ठीक है, तो अब यहाँ पे जो कंडीशन मैच होगी फर्स्ट वाले रिकॉर्ड के लिए, ठीक है, तो आर एल यानी कि twelve equal to equal to twelve, हाँ तो एफ इक्वल टू वन। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे जाएगा वाइल लूप और फिर से ये वाइल लूप चलेगा। ठीक है, तो जूड वाले रिकॉर्ड जो है ना एक तरह से एक, एक तरह से स्किप हो गई, इसको हम लोगों ने टेम्प वाली फाइल में राइट नहीं किया। अब देखो अगली वाली जो रिकॉर्ड है अब्दुल मुकीत की, उसके केस में मान लो कि उसकी रोल नंबर फिफ्टीन है। ठीक है, तो आर एल जो कि ट्वेल्व है इक्वल टू इक्वल टू फिफ्टीन नहीं, तो एल्स के केस में आएगा। एल्स के केस में क्या होगा, राइट हो जाएगा ये रिकॉर्ड, अब्दुल मुकीत वाली रिकॉर्ड एफ टी यानी कि टेम्प्रोरी फाइल में राइट हो चुकी है। तो टेम्प्रोरी फाइल में सिर्फ एक रिकॉर्ड है और जो है कि हमारी ओरिजिनल फाइल में जो है दो रिकॉर्ड है। तो अब हम लोग करेंगे क्या कि दोनों फाइल को हम लोग क्लोज कर देंगे। अब हमको करना क्या है कि किसी भी तरह से जो टेम्प फाइल है उसको स्वैप कर देना है हमको स्टूड फाइल से। तो हम कुछ नहीं करेंगे, हम जो है सबसे पहले रिमूव कर देंगे, फाइल को ही डिलीट कर देंगे, पूरी फाइल को डिलीट कर देंगे। कौन सी फाइल पता है, जो है ना कि जो ये फाइल है स्टूड डॉट टी एक्स टी, इसको हम रिमूव कर देंगे। रिमूव से फाइल ही डिलीट हो जाएगी, पूरी की पूरी फाइल मैंने उड़ा दी पुरानी वाली। अब नई वाली जो फाइल बची मेरे पास, यानी कि यानी कि ये फाइल टेम्प्रोरी वाली, इसको हम लोग रीनेम करने वाले हैं। ठीक है, इसको रीनेम कर देंगे ओल्ड ही फाइल में। तो मैं बोलूँगा भाई इस फाइल को रीनेम कर दे तू ओल्ड फाइल में। ठीक है, तो अब temp dot T x T के नाम हो जाएगा stud dot T x T और display function stud dot T x T को रीड करेगा, जिसमें जूड वाली रिकॉर्ड नहीं होगी और अब्दुल मुकीत वाली रिकॉर्ड होगी। तो इस तरह से हम लोग कुछ करेंगे डिलीट। ठीक है, तो बस अब नीचे आ जाते हैं और नीचे बस हम लोगों को मैसेज देना है कि रिकॉर्ड नॉट फाउंड और डिलीटेड सक्सेसफुली। तो बस मैं इसको कॉपी करूँगा यहाँ से यहाँ तक और डिलीट वाले फंक्शन में फिर से मैं जाने वाला हूँ।
और यहाँ पर बस पेस्ट कर दूंगा कि रिकॉर्ड नॉट फाउंड, अगर एफ का वैल्यू ज़ीरो है तो, और अगर एफ का वैल्यू वन है तो रिकॉर्ड डिलीटेड सक्सेसफुली। ओके, तो अब इसको रन कर लेते हैं और देखते हैं। ठीक है, तो पहले चले जाते हैं टू में, स्टूडेंट इन्फो। तो देख लो दो रिकॉर्ड है, Jude Sharp and then Abdul Muqeed. Roll number fifteen है जूड शार्प का, इसको डिलीट करते हैं। ठीक है, तो फाइव में आ जाते हैं। ठीक है, तो enter roll to delete, roll number fifteen है। ठीक है, फिफ्टीन मैंने डाला। अब देखो इसने बोल दिया रिकॉर्ड डिलीटेड सक्सेसफुली, और फिर से टू पे चला जाता हूँ मैं, स्टूडेंट इन्फो। अब देखो Abdul Muqeed class nine roll number thirteen, यानी जूड शार्प वाली रिकॉर्ड डिलीट हो गई सक्सेसफुली। ठीक है, तो अब हम लोग कुछ और रिकॉर्ड इसमें डाल लेते हैं क्योंकि रिकॉर्ड काफ़ी कम हो चुकी हैं। तो एक डाल देता हूँ मैं एक्सेल ब्लेज नाम की record, class five roll number मान लो लेता हूँ इलेवन। ठीक है, एक डाल देता हूँ मैं उस्मान अंसारी। ठीक है, और इसका मैं क्लास ले लेता हूँ क्लास थ्री टू ले लेता हूँ। ठीक है, क्लास टू और रोल नंबर भी इसका बंदे का मान लो वन है, फर्स्ट आया था ये। ठीक है, इसको फर्स्ट कर देते हैं। ओके, अब एक और, हाँ, एक बार डिस्प्ले करके देख लेते हैं। तो बस तीन ही रिकॉर्ड है अपने पास। Okay, Usman, Excel Blaze and then Abdul Muqeed. Okay, अब एक और रिकॉर्ड ले लेते हैं, इसमें ले लेते हैं ताहिर आलम। ओके, इसको कर देते हैं क्लास भाई वन का बंदा है और इसकी रोल नंबर जो है ना मान लो ये सेवेंटी है। ओके, तो अब देखते हैं स्टूडेंट इन्फो में। ठीक है, तो मेरे पास चार रिकॉर्ड हो चुकी है। हाँ तो गाइस अब हम लोगों का डिलीट भी ढंग से काम करने लगा। अब अगला मेन्यू हो जाता है सॉर्ट। तो हम लोग ऊपर आ जाते हैं पहले, ठीक है, और उसके बाद देख लेते हैं सॉर्ट। ठीक है, सिक्स पे है ना, तो इसको कर देते हैं सॉर्ट बाय नेम, ये नाम कर देते हैं इसका। ठीक है, सॉर्ट बाय नेम कर दिया, सॉर्ट बाय रोल कर देते हैं, सॉरी नेम नहीं रोल। ठीक है, तो अब बस हम लोग नीचे आ जाते हैं और यहाँ पर जो है कि केस जो है कि हम लोग लेंगे सिक्स पे, डायरेक्टली मैं लिख दूंगा सॉर्ट। ठीक है, ये सॉर्ट नाम का फंक्शन कॉल होगा और इसको मैं कर दूंगा ब्रेक। ठीक है, अब इस फंक्शन को हम लोगों को डिफाइन करना पड़ेगा, तो लास्ट में चलते हैं गाइस और उसके बाद इस फंक्शन को डिफाइन कर देते हैं अपना सॉर्ट फंक्शन को, वाइड। ठीक है, सॉर्ट। ठीक है, अब सॉर्ट बाय रोल चाहिए मेरे को। ठीक है, तो देखो सॉर्टिंग हो रही है, ठीक है ना, तो फाइल में, एक्चुअल फाइल में कोई सॉर्टिंग नहीं होगी, बट हाँ जो है कि रिकॉर्ड विजुअलाइज के लिए सॉर्टिंग होगा, मतलब कि आपको सॉर्टेड रिकॉर्ड दिख जाएगा डिस्प्ले में। तो सॉर्ट एक तरह से डिस्प्ले की तरह काम करेगा। तो डिस्प्ले में जो भी कोड है मैं उसको पहले कॉपी करने वाला हूँ, ठीक है, अपने सॉर्ट फंक्शन में। तो मैंने उठा लिया पूरा का पूरा कोड डिस्प्ले से और बस मैं यहाँ पे स्टूडेंट इन्फो की जगह पे लिख दूंगा सॉर्ट बाय रोल। ठीक है, सॉर्ट बाय रोल मैंने लिख दिया। और उसके बाद क्या करेंगे कि मेरे को कुछ वेरिएबल्स भी चाहिए।
इसको सॉर्ट करने के लिए। तो मैं लूँगा इंट, ठीक है, तो मेरे को चाहिए एक सी, ठीक है, और मेरे को चाहिए आई, मेरे को चाहिए जे, ठीक है, और मेरे को स्ट्रक्चर भी चाहिए, ठीक है। तो स्ट्रक्ट, ठीक है, स्टूडेंट वाला जो स्ट्रक्चर था, स्टूडेंट, ठीक है, हाँ स्टूडेंट, और मैं लेने वाला हूँ एस वन, ठीक है। एस वन में जो है कि फिफ्टी रिकॉर्ड को रखने की क्षमता है, एस वन एक एरे होगा, ठीक है, फिफ्टी रिकॉर्ड को ये रख सकता है। और मैं दूसरा लूँगा टी। तो ये सब हम लोग एक स्वैपिंग करने के लिए ले रहे हैं, मतलब डेटा को स्वैप करना है, इसमें से उसमें डालना। आप अभी तुरंत समझ जाओगे, आप दो सेकंड बस वेट करो, मैं जो कर रहा हूँ वो करने दो, ठीक है। तो हम लोग फाइल को ओपन कर लेंगे, उसके बाद फाइल में से डेटा भी रीड करेंगे। अब जो है कि इस लाइन को मैं अभी करने वाला हूँ यहाँ पर से कट, इसकी लाइन की अभी हमको ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले मैं करूँगा क्या कि हमारा मकसद क्या है कि डेटा को जो है ना फाइल में से निकाल के एक एरे में स्टोर कर देना है, ठीक है। तो देखो हम लोग एस वन, ठीक है, और सी प्लस प्लस लिखेंगे, ठीक है, इक्वल टू कर देंगे एस। अब देखो एस में हर बार डेटा आएगा, ठीक है, और वो एस वन के सी का वैल्यू क्या है, फर्स्ट वैल्यू देखो जीरो है, तो यानी कि एस वन के जीरो में फर्स्ट रिकॉर्ड चला जाएगा। फिर प्लस प्लस पोस्ट फिक्स हो रहा है ना, पोस्ट फिक्स हो रहा है, यानी कि एक बढ़ेगा, इंक्रीमेंट करेगा, लेकिन करने के बाद जीरो में पहले जाएगा, फिर वन में जाएगा, फिर टू में जाएगा, फिर थ्री में जाएगा, एंड सो ऑन, ठीक है। तो वाइल लूप के अंदर हमको यही करना है बस। अब वाइल लूप से बाहर आ जाएंगे, अब हम लोग लिखेंगे अपना सॉर्टिंग एल्गोरिदम। तो अब आप कोई भी एल्गोरिदम यूज़ कर सकते हो, आप चाहे तो बबल सॉर्ट यूज़ कर लो या चाहे आप क्विक सॉर्ट यूज़ कर लो। मैं चूँकि वीडियो बना रहा हूँ, मैं सिंपलेस्ट सॉर्टिंग एल्गोरिदम यूज़ करूँगा जो कि है सिलेक्शन सॉर्ट। तो उसके लिए हम लोगों को चाहिए दो लूप। तो मैं लिखूँगा फॉर, ठीक है, आई इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है, और I less than C minus one, ठीक है, और I plus plus. By the way C जो है ना टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड होगा, क्योंकि ये लूप उतनी बार ही चलेगा, if read में वैल्यू उतनी बार ही आएंगे जितनी हमारे पास रिकॉर्ड होगा, तो सी भी उतनी बार ही बढ़ेगा जितनी बार हमारे पास रिकॉर्ड होगा, ठीक है। तो सी हो चुका है हमारे पास टोटल नंबर ऑफ रिकॉर्ड यहाँ पे। तो अब अगला लूप लेंगे इसी के अंदर में, ठीक है, एक जे से लूप लेंगे, ठीक है। तो जे को आई से एक आगे रखना है हमको, ठीक है, तो आई प्लस वन कर दिया इसको, जे लेस देन सी हो जाएगा, ठीक है, और then J plus plus, J को भी इंक्रीमेंट करना है। ओके, ये हो गया। अब जो है कि बारी आती है कंपेरिजन करने की। तो अब कंपेयर करना है क्या, इफ एस वन, ठीक है, एस वन का आई का आर एल रोल नंबर अगर ये ग्रेटर है ना एस वन के जे के रोल नंबर से, सॉरी यहाँ पर डॉट होगा, ठीक है, डॉट रोल नंबर, अगर ये एस वन के आई का रोल नंबर ग्रेटर है एस वन के जे के रोल नंबर से, इसका मतलब कि हमको रिकॉर्ड को स्वैप करना है। तो हम टी का वेरिएबल का यूज़ करेंगे, जो यहाँ पे हम लोगों ने टेम्प लिया था, ठीक है, T equal to S one का आई, ये मैं बोल दूंगा। अब मैं एस वन के आई में जो है कि डायरेक्टली स्टोर कर दूंगा एस वन का जे। हम लोग कुछ नहीं, बस स्वैप कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अब एस वन के जे में जो है कि मैं डाल दूंगा टी को, ठीक है, ठीक है। अब ये फॉर लूप यहाँ तक चल रहा है, ठीक है। अब इसके बाहर में हमको करना है प्रिंट, ठीक है। तो प्रिंट करने के लिए अब हमको एक और फॉर लूप चलाना पड़ेगा, ठीक है। For I equal to zero चलाएंगे, ठीक है। I less than C total number of record अभी बताया था आप लोगों को, और आई प्लस प्लस, ठीक है। इसके अंदर हम लोग पेस्ट कर देंगे ये वाली लाइन, ठीक है। अब इसमें एस की जगह पे हो जाएगा एस वन का आई, ठीक है, ऑल सब में हो जाएगा यही गेम। ओके, ये सब हो जाने के बाद हम लोग कर देंगे फाइल को सीधा सीधी क्लोज, ठीक है। तो इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है गाइस। तो एक बार पहले नॉर्मल डिस्प्ले हो जाए, ठीक है। तो टू में चला गया मैं, अब्दुल मुकीत, एक्सेल ब्लेज, उस्मान अंसारी, ताहिर आलम। अब आप रोल नंबर देखो, रोल नंबर पर ध्यान दो। रोल नंबर वन किस बंदे का है? उस्मान अंसारी, ये टॉप पे जाना चाहिए, रोल के अकॉर्डिंग सॉर्ट हो रही है, होगी तो ठीक है। तो बस हम लोग देख लेते हैं सॉर्टिंग करके। तो सिक्स पे चले जाएंगे, सॉर्ट बाय रोल, और इंटर मारेंगे। देख लो आप, roll number one Usman Ansari first पे है। तो आप देख सकते हो कि सॉर्ट बाय रोल भी हम लोगों का काम कर रहा है। अब ज़ीरो से हम लोग एग्जिट कर लेते हैं। अब गाइस हो जाए थोड़ी सी ओवरव्यू इस प्रोजेक्ट का, क्योंकि आप लोग थोड़ा हो सकते हैं कि आप लोग कंफ्यूज हो गए होंगे, तो मैं जल्दी से एक ओवरव्यू कर देता हूँ। तो देख लो, सबसे पहले हम लोगों ने अपनी लाइब्रेरी फाइल को इंक्लूड कर लिया जो भी चाहिए था, ठीक है। ये हम लोगों ने बना लिया एक स्ट्रक्चर, ठीक है, कि भाई मेरा डेटा में, मेरा डेटा में जो है ना name, class, roll and date होगा। आपको और फील्ड चाहिए, आप और फील्ड ऐड कर सकते हो, कोई इशू नहीं है इसमें, ठीक है। आपको फादर नेम चाहिए तो आप कैर लोगे, ठीक है, कैर फादर नेम, तो एफ एन ए कर सकते हो आप, या एफ नेम पूरा ही लिख लो, ठीक है, थर्टी कैरेक्टर। और आप फादर नेम के लिए भी इनपुट कर लो, जैसे मैंने ये दो के लिए किया है, ठीक है। तो ये हो गया हम लोगों का स्ट्रक्चर। ये है अपना फाइल पॉइंटर जिसको एफ पी से डोनेट कर रहे हैं। और एस जेड ये बहुत जगह यूज़ हो रहा है, साइज ऑफ एस, ये कुछ नहीं है, बस ये जो स्ट्रक्चर है ना भाई, इसका भी तो कोई साइज़ होगा, कुछ मेमोरी में कुछ तो ये जगह ले रहा होगा, उसी की साइज़ को बस स्टोर किया गया एस जेड में, जो कि लॉन्ग टाइप का है, ठीक है। और इंट मेन, मेन मेथड के बारे में, मेन फंक्शन के बारे में आप लोग तो जानते होंगे, ये तो starting point of the program है। तो इसमें जैसे ही कंपाइलर स्टार्ट करता है, एक सी एच नाम का वेरिएबल हम लोगों ने लिया है, उसके बाद वाइल वन लिखा गया है क्योंकि इस वाइल लूप को ऑलवेज चलते रहना है, ठीक है। कब तक? जब तक कोई ज़ीरो दाब के एग्जिट नहीं करता है तब तक। ओके गाइस, तो आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी और आप आज के बाद जो है ना डर के भागोगे नहीं प्रोजेक्ट के नाम से। प्रोजेक्ट जब मिलेगा तो आप बोलोगे हाँ भाई मैं तो बना लूँगा, क्योंकि आपकी जो है ना कॉन्सेप्ट, मैंने कॉन्सेप्ट दिया इसमें, आपको मैं कॉपी पेस्ट करना नहीं सिखा रहा हूँ कि भाई Source Code लो कॉपी पेस्ट कर लो, ये सब चीज़ें गलत है। आप कब तक Source Code पे ज़िंदा रहोगे यार, खुद से बनाना सीखो, ठीक है। ये लाइफ में बहुत काम देने वाला है आपको, ठीक है guys. Thank you so much for watching. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you so much.